So hello बच्चों, कैसे आप सभी, I hope आप सब बढ़िया होंगे, तो बच्चों एक important information है, आप सभी के लिए जो मैं चाहता हूँ आप अच्छे से सुने, yes जो आपकी answer sheet है, answer sheet माने, जो आपकी OMR sheet है, उससे related एक बड़ा बदलाव आया है, उससे related एक नई चीज शो की गई है, तो बच्चों आज के वीडियो में मैं आप से discuss करूँगा कि जो वो चीज जो नहीं introduce की गई है, उसका कैसे आप लोगों को use करना है, बच्चों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको जरूर बताना चाहूँगा कि प्लस टू की series हमारे channel पे अच्छे से चल रही है, MCQs आप हमारे साथ practice करके चल सकते हैं, so do subscribe our channel, तो बच्चों क्या चीज नहीं आई है, मैं आप लोगों को बता देता हूँ, माल लीजिए, माल लीजिए कि बहिया question number one है, तो मैंने क्या किया, मिरको लगता है question number one का जो answer है, वो है B, तो मैंने ऐसे, अपनी pencil से, अपने pen से, जि तो बच्चों, CBSC वालों ने काट, टेंशन मत लीजिए, इस बार हम एक customized OMR sheet लेके आ रहे हैं, इस बार हम कुछ एक नई चीज इंटर्ड्यूस कर रहे हैं, वो नई चीज क्या है बच्चों, वो नई चीज है, ये वाला box, अभी इसको नहीं देखेंगे आप लोग, अभी अचा, बट answer तो C था, तो मैं कैसे करूँ सर, C को मा करूँ नहीं बच्चों, सीधा सीधा यहाँ पर C लिखती जिए, समझ में आई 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 बात के नहीं आई, कैसे, मा लीजिए, question number 2 है, इसका बना हुआ है, A, B, C और D, और साथ में ये बकसा बना हुआ है, और गलती से मैंने D mark कर दिया ऐसे, और फिर मुझे पता लगा, अरे यार इसका answer तो B था, कुछ करने की जरूरत नहीं है, सीधा सीधा यहाँ B लिखती जिए, और एक चीज, एक चीज मैं आप लोगों को बता दू, जो CBSC वाले भी बोल रहे हैं, और मैं भी बोल रहा हूँ, जो answer box में लिखा होगा, वो आपका final answer होगा, अब इसमें यह मत बोले लग जाना CBSC वालों को, अरे CBSC वाली इसको छोड़ो, यही सही है, यही सही है, जो box में answer होगा, वो आपका final answer होगा, तो बढ़ते हैं अपनी second चीज की तरफ, बचो क्या होता है कि हम, वैसे तो बगवान किरपा करें आप सब पर, हम इतने positive हैं कि हमारे बच्चे एक एक question करके आएंगे, बट कुछ questions ऐसे हैं, जो हम लोग skip करके आएंगे, तो दूसरी चीज है, hashtag वाली चीज, जैसे ही आप अपनी omar sheet देखेंगे, तो आपको बखसे के साथ, यह तो मैंने समझा दिया है, आपको hashtag वाल आप circle कर देंगे, और यह obvious सी बात है, यह वहाँ करना है, जोंसा question आप skip कर रहे हैं, मैं अपने आपको repeat कर रहा हूँ, यह वहाँ करना है, जहाँ पे आप लोग कोशन जोंसा आप skip कर रहे हैं, that means इसमें से तो कुछ आपने mark किया, that means आपने question skip किया, that means यहाँ पे आपको य करना है, तो बचो यह थी आप लोगों के लिए दो चीजें जो मैं चाहता था कि आप लोगों से, मैं बताऊं क्योंकि यह most important चीज है, यह चीज मिस्मत करना, मैं बार बार आपको बोल के चल रहा हूँ, क्योंकि हमारे जमाने में क्या होता था भाई, गो हमारे शीट होती B option mark कर दिया, फिर याद आया, C है, हम भया pencil, अगर pen से होता तो कोई option नहीं है, अगर pencil से होता तो हम गिसने लगे होते हैं, नहीं यार, B को मिटा, C पे कर, तो आप लोगों के लिए एक अच्छी चीज निकाल दी box वाली, और hashtag मैंने आप लोगों को समझा दिया, और चीज जो मैं आप लोगों को बता दू, बच्छो, जिस दिन आप लोगों का exam होईगा, जिस भी subject का, उसी दिन ही वहाँ पे जो teachers होएंगे, ना center वाले, वो आपका paper check कर देंगे, आपको पता नहीं लगेगा, क्योंकि आप तो घर आ जाएंगे, उसी दिन ही कर देंगे, तो यह पता नहीं रहूं, वैसे यह चीज CBSE की तरफ से आई है, वहाँ पे जो center में आपके जो teachers बगएर होएंगे, उसी time paper check कर देंगे, और उसके बाद जो आपकी copies है, उसी वो registered office जो है, CBSE का वहाँ भीजी जाएंगे, तो यह चीज तो अपने दिमाग से निकाल दो, इन दो ची चीज भी आ गई है, हाँ बच्चो यह चीज भी आ गई है, और site पे, site पे इस video के starting में भी आपको आ जाएगा, और फिर से मैं show कर रहा हूं, जैसी हो हमार शीट आप लोगों को आनी है, वैसे आपको site पे बनी आ रही हो, तो ठीक है बच्चो, अच्छे से अपनी त्यारी क करते रही है, और हमारे चानल के साथ जुड़े रही है, प्राक्टिस करनी है, तब भी हम आपके साथ है, अगर कोई information आई है, जो आपके लिए useful है, तब भी हम आपके साथ है, तो ठीक है बच्चो, मिलते हैं अपनी next वीडियो में, तब तक के लिए happy learning, thank you.